हेलो नन्हे मुन्ने बच्चों, कैसे हैं आप लोग? <laughs> हाँ, अब नन्हे मुन्ने नहीं रहे, बड़े बड़े हो गए। चलिए, तो हम लोग आ गए हैं PERIODIC CLASSIFICATION CHAPTER 5 10th class SCIENCE के फाइनल लेक्चर पे। तो आज चैप्टर हो जाएगा फिनिश, ठीक है। तो पहले शुरू करें तभी फिनिश होगा। चलिए शुरू करते हैं। तो बच्चों, हमने अभी तक इस चैप्टर में क्या-क्या देखा, फटाफट एक मिनट रिवीजन करते हैं। सबसे पहले हम फर्स्ट लेक्चर में क्या देखा कि इस चैप्टर के अंदर क्या-क्या है। डॉबेराइनर ट्रायड है, एंड उसके बाद आपका न्यूलैंड है, फिर मेंडलीफ है, उसके बाद हेनरी मॉजले की मॉडर्न टेबल है। फिर हमने समझा कि हमें ज़रूरत क्या पड़ी सबकी, वो हमने पहले लेक्चर में समझा। सेकंड में हम लोगों ने डॉबेराइनर ट्रायड समझा, ट्रायड लॉ। फिर हमने समझा न्यूलैंड का ऑक्टेव लॉ। फिर हमने समझा मेंडलीफ का लॉ, जहाँ पर हम एलिमेंट को उनके एटॉमिक मास के अकॉर्डिंग रखते हैं, प्रॉपर्टी मैच करती है। पर उनके, उनके लॉ में कुछ लिमिटेशन थी सबके लॉ में, तो अगली टेबल बनती रही। फिर हमने लास्ट क्लास जब समझी तो हमने वहाँ पर समझा कि मॉडर्न टेबल क्या होती है, एटॉमिक नंबर क्या होता है, शेल में कितने इलेक्ट्रॉन आते हैं, मेंडलीफ की जो लिमिटेशंस थी उसकी रीजंस क्या थे उसके। और हमने समझा था कि जो टेबल है हमारी बड़ी, ठीक है, <laughs> ये उसी दिन की बनी हुई है, ये टे-, ये टेबल जो है बनी है हमारी, ये टेबल और इसमें ट्रेंड्स क्या होते हैं वो हमने लास्ट टाइम समझ लिया। आज हम इस ट्रेंड, ट्रेंड्स को एनालिसिस करेंगे कि कैसे वो चेंज हो रहे हैं, उसके पीछे रीजन क्या है। तो पहले मैं आपको टेबल समझाता हूँ, पहले टेबल तो समझ आता है मॉडर्न वाली, ठीक है। चलिए देखो, अब कई बच्चे तो ये सोच रहे होंगे कि जो टेबल हम बुक में देखते हैं वो कुछ और है, आप पढ़ा कुछ और रहे हो। एक्चुअली बुक में जो टेबल है ना बच्चों, वो एक्चुअल टेबल है जो हम लोग जिसको पढ़ रहे हैं। बट प्रॉब्लम क्या है, क्वेश्चन उससे नहीं बनते, वो कुछ से क्वेश्चन बनते हैं इलेवन ट्वेल्थ क्लास में। आपके जो क्वेश्चन बनते हैं ना, जिस तो वो जो मैंने अकॉर्डिंग टू my experience मुझे पता है कि अगर ये टेबल पढ़ लोगे तो क्वेश्चन तुम्हारे हो जाएंगे। तो हमारा पर्पस क्या है, बोर्ड के क्वेश्चन सॉल्व करना। तो टेबल कैसी पढ़ो, तो इस टेबल को मैंने कैसे बनाया है, अभी इसको आप छोड़ दो ऊपर वाले को, ठीक है, मैं छुपा दूं इसको, ठीक है, इसको छुपा दिया मैंने, इसको छुपा दो, है ना, छुपा दिया ऊपर। इसके नीचे नीचे देखो, बस नीचे नीचे। तो इसके नीचे नीचे हमने क्या देखा, हम्म, तो हमने क्या देखा, यहाँ पर है हाइड्रोजन, यहाँ है helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon and so on, ठीक है। अच्छा, अब क्या है, मैंने हर एलिमेंट का एटम बना दिया। एटम जो हम लोग स्ट्रक्चर देखते हैं वो बना दिया। भाई एक, एक आपका न्यूक्लियस हो गया, उसके बाहर शेल हो गई, न्यूक्लियस हो गया, शेल हो गई, न्यूक्लियस हो गया, बाहर शेल हो गई। तो पहले मैं आपको ये बता दूं, ध्यान से सुनना, जो ये 1 2 3 4 ब्लू कलर से लिखे हैं, ये ऐसे चलेंगे हॉरिजॉन्टल, उनको बोलेंगे पीरियड। तो चाहे मॉडर्न हो चाहे मेंडलीफ हो, जो रो-, जो हॉरिजॉन्टल रोज होती हैं दे आर कॉल्ड पीरियड। और मेंडलीफ वाली में कितने होते थे याद करो, 7 होते थे, ओ, ए, मेंडलीफ वाली में होते थे 6, इस वाली में है 7। मैंने 4 ही बनाया क्योंकि हमें आगे पढ़ने नहीं है। अच्छा, आगे तो क्लास भी है ना, इलेवन ट्वेल्थ, वहाँ पढ़ोगे आराम से। इसके बाद ऐसे करके जो ऊपर से नीचे आते हैं, जो रेड कलर के लिखे हुए हैं ये वाले बच्चों, ये होते हैं ग्रुप।
ग्रुप में हमें तीन से बारह नहीं पढ़ना। अगर आप टेबल देखेंगे तो टेबल एक्चुअली में ऐसी बनी होती है, मैंने फर्स्ट लेक्चर में दिखाई भी थी, तो फर्स्ट जिसने जो डायरेक्टली लेक्चर देख रहा है पहले फर्स्ट लेक्चर देख के आओ। तो ये वाला हमें नहीं पढ़ना था, याद करो। तो आपका वन टू और फिर थर्टीन से लेके एटीन तक। तो हम कैसे लिखते हैं इसको, हम ऐसे लिखते हैं one two thirteen fourteen fifteen sixteen seventeen eighteen, मतलब टू के बाद डायरेक्ट थर्टीन आ जाता है। ओके, अच्छा इसके बाद हमें क्या, तो अच्छा अब ध्यान से सुनो, ये पीरियड ग्रुप का लॉजिक क्या है इस टेबल के अंदर, तो मैं तुम्हें समझाता हूँ। कहाँ समझाऊँ, कहाँ समझाऊँ, ठीक है, ये तो देख ही रहा होगा जगह, ठीक है, यहाँ समझाता हूँ। मान लो मैंने बोला, चलो यहीं समझाता हूँ, ये जगह बहुत है हमारे पास। एक्चुअली मैं चाहता हूँ तुम्हें दिखाई दे, देखो सोडियम, सोडियम का नंबर है भैया ग्यारह। अब तो कोई पूछता होगा बार बार सोडियम लेके आता हूँ, ईजी है, तुम्हें याद रहता सबको, ये तो पता होगा ना सोडियम क्यों कहते हैं। ये नेट्रियम होता है इसका actually name, actual name natrium होता है, बट इसको हम लोग इंग्लिश में सोडियम कहते हैं। सबने पढ़ा होगा, सिंबल हमारे किसी और लैंग्वेज से आए हैं और आपका क्या कहते हैं नेम किसी और लैंग्वेज से आया तो दो नेम मिक्स कैसे होंगे, इसलिए नाम नेट्रियम से, से सिंबल आया एन ए और नाम इंग्लिश में सोडियम है। अच्छा, इसको मैंने कॉन्फ़िगरेट किया, मैंने कहा टू एट वन, ठीक है, टू एट वन कर दिया। अब ध्यान से सुनना, इंपॉर्टेंट है। आपने जब टू एट वन कर दिया तो देखो ये इसमें कितनी शेल आई, लास्ट क्लास में पढ़ाया था शेल, तो इसमें भैया एक आई के, एक I L और एक I am, ठीक है। अगर ये नहीं दिख रहा हो ना तो क्या करना, क्वालिटी बढ़ाना वीडियो की, और वीडियो क्वालिटी बढ़ा के वन जीरो एट जीरो कर देना और जूम कर लेना, सब दिखेगा ये। अच्छा, इसके बाद टू एट वन हो गया, टू एट वन हो गया। अब इसके बाद क्या देखो आपको, अच्छा इसमें कि, टोटल कितनी शेल है मैं पूछूं भैया, इसमें शेल है आपकी थ्री, देखो ना के एल एम तीन शेल है। अच्छा, जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन, जिसको नहीं पता सुनो, वैलेंस इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं, सबसे बाहर वाली शेल होती है, सबसे बाहर वाली शेल में जो इलेक्ट्रॉन होते हैं उन्हें वैलेंस इलेक्ट्रॉन कहा जाता है। तो वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने हैं इसके अंदर भाई, वैलेंस ये ना सबसे बाहर वाली शेल ये, ये तो वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने, वन। तो किसी भी एलिमेंट की जब आप इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करोगे, तो सारी बातें लास्ट लेक्चर में बता रखी हैं, तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करने पर जो उसमें टोटल नंबर ऑफ शेल आएंगी वो नंबर ऑफ शेल किससे रिलेटेड होंगी, इसके, इसके पीरियड से रिलेटेड होंगी ये, ठीक है, किससे रिलेटेड है, इसके शेल। तो भैया सीधी सी बात है, अगर किसी में तीन शेल आई किसी एलिमेंट में तो वो कौन से पीरियड में रखा होगा, थर्ड पीरियड में। किसी में चार शेल आई तो वो फोर्थ पीरियड में, किसी में पांच शेल आई तो फिफ्थ पीरियड में। मतलब the number of shell represent the period of the element. जैसे कि मैंने सोडियम में देखा तो मेरे पास के एल एम कॉन्फ़िगरेशन करने पे तीन शेल इसमें आती हैं, तो इसका मतलब थर्ड पीरियड देखो, थर्ड में सोडियम होगा, दिख रहा है, गुड, बहुत बढ़िया।
अभी एक एग्जांपल और लूंगा, डोंट वरी। इसके बाद जो सबसे बाहर वाली शेल में इलेक्ट्रॉन आते हैं, जैसे यहां पर एक आ रहा है, तो सबसे बाहर वाली शेल के इलेक्ट्रॉन रिप्रेजेंट करते हैं वो किस ग्रुप में है, मतलब मैं पोजीशन बता सकता हूं इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन से। तो भैया कितने आए बाहर, एक। अगर बाहर एक आया तो इसका मतलब पहले ग्रुप में होगा। तो देखो कि मुझे क्या मिला, पहले ग्रुप में तीसरे पीरियड में, पहले इसको छोड़ देना, ये हम एक्स्ट्रा लिखा है मैंने, ठीक है, यहां से पहले ग्रुप के तीसरे पीरियड में क्या है, सोडियम है। एग्जाम्पल और देख लो, एग्जाम्पल और कर ले, चलो तो आपकी तसल्ली के लिए एग्जाम्पल हम करते हैं सल्फर का। ये सल्फर होता है सोलह, सल्फर होता है सिक्सटीन, ठीक है। तो कॉन्फ़िगरेशन करें तो ये हो गया भैया दो आठ और छः। अरे क्लियर होता है मामला, नहीं होता, दो आठ छः हो गया। अब जब दो आठ छः हुआ तो इसमें टोटल कितनी शेल आई, इसमें आई एक दो और तीन। इसका मतलब सल्फर किस में होगा, थर्ड पीरियड में होगा। तो भैया थर्ड पीरियड कौन सा आ गया, पीरियड आता है किसके बराबर, जितनी शेल होती है, तो कितना भैया थ्री। क्लियर हो गया। अब ये बताना कि सल्फर कौन से ग्रुप में होगा, तो सबसे बाहर कितने इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं इसके आउटर मोस्ट शेल में, जिसे हम वैलेंस शेल भी कहते हैं, सिक्स। अब ध्यान से सुनना, ध्यान से, सिक्स तो ग्रुप पढ़ना ही नहीं है, हमें पढ़ना है फर्स्ट सेकंड और तीन से बड़ा निपटा दो। हमें उसके बाद किसको पढ़ना है, थर्टीन को, तो, तो गड़बड़ हो जाएगी। हम कैसे पता करेंगे, हम तो ये पता करते हैं बाहर वाली शेल में एक है तो फर्स्ट ग्रुप, बाहर वाली शेल में दो है तो दो ग्रुप। लेकिन, लेकिन अगर हम हमारे सिलेबस में है और पूरा मैच करेगा, टेंशन ना लो, अगर एंड में छः आ गया तो उसमें आप दस जोड़ दो, तो एंड में छह में दस जोड़ो कितना आया, सिक्सटीन, मतलब सल्फर सिक्सटीन में होगा। तो वन और टू आ जाए तो फर्स्ट से सेकंड है ही, बट वन और टू के अलावा जो आ जाए बाहर वाली शेल में इलेक्ट्रॉन, उसमें दस जोड़ तो ग्रुप मिल जाएगा। अगर देखो सल्फर के बाहर कितने आए, छह, छह में दस जोड़ो सोलह, इसका मतलब सोलहवें ग्रुप में होगा। सोलहवां ग्रुप कहाँ है, सिक्सटीन ग्रुप कहाँ है, ये रहा। इसमें देखो सल्फर, तो सिक्सटीन ग्रुप में और थर्ड पीरियड जहां मैच कर रहा है, दिख रहा नहीं दिख रहा, थर्ड पीरियड में जा रहा हूं मैं और सिक्सटीन ग्रुप में आ रहा हूं मैं, तो मुझे क्या मिल रहा है, सल्फर मिल रहा है। एग्जाम्पल एक और देखो, ठीक है, एक एग्जाम्पल लें, देखो एक एग्जाम्पल लेते हैं हम लोग नियॉन का। नियॉन, नियॉन का नंबर होता है भैया दस, कर दे कॉन्फ़िगरेशन, चलो ये हो गया दो, ये हो गया आठ, ठीक है। तो पहली में दो, अगली में आठ, कितनी शेल हुई, दो शेल, भैया के और एल दो ही शेल तो हुई, ठीक है। तो शेल हुई दो, मतलब सेकंड पीरियड में होगा नियॉन, देखो ये रहा। सबसे बाहर वाले में कितने, आठ, तो आठ में क्या करेंगे, दस ऐड कर देंगे, एक और दो को छोड़ के बाकी सब में दस ऐड करते फिरेंगे, तो आठ में दस ऐड कर दिए, कितने हो गए, अट्ठारह, मतलब अट्ठारहवां ग्रुप होगा, ठीक है। तो देखो अट्ठारहवां ग्रुप है, सेकंड पीरियड है। तो इस तरीके से आप किसी भी एलिमेंट का अगर नंबर पता लग जाए आपको तो उसकी पोजीशन डिफाइन कर सकते हो पूरे इसमें कहाँ होगी। नहीं भी समझ आए बिल्कुल चिंता मत करना, लाइव क्लास जब लूंगा तो आराम से दोबारा पूछ लेना। अच्छा आगे बढ़े, अब हमें ये समझ आ गया बच्चों। एक बात और सुनो, अब अगर हम ग्रुप का नाम बताएं, जो हमारा पहला वाला ग्रुप है ये वाला, इसको बोलते हैं एल्कली मेटल। क्यों कहते हैं बच्चों एल्कली मेटल? क्योंकि ये इसके जो ऑक्साइड बनते हैं वो बेसिक नेचर के होते हैं, एल्कली नेचर के होते हैं, इसलिए इसको एल्कली मेटल बोला जाता है। क्लियर हो गया। दूसरे वाले को अर्थ एल्कली मिलते हैं क्योंकि इनमें ज्यादातर तो अर्थ के अंदर मिलते हैं और होते सारे बेस है। कैल्शियम देखो अर्थ में मिलता है, मैग्नीशियम अर्थ में मिलता है, इसीलिए। अच्छा, इसमें एक तुम्हें रटना पड़ेगा, अभी रट लो फिलहाल क्योंकि ये इलेवन ट्वेल्थ में आएगा, जरूरत नहीं है अभी इसकी फालतू। तो फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, आगे दो और हैं, ब्रोमीन, आयोडीन, ठीक है, वो भी नहीं पढ़ने, वो CHAPTER 4 में भी काम आते हैं, बट CHAPTER 4 मैंने बताया 2021 में CHAPTER 4 नहीं पढ़ेंगे, 2022 में CHAPTER 4 पढ़ेंगे। तो फ्लोरीन, क्लोरीन, आगे ब्रोमीन, आयोडीन होगा। तो ये आपका, ये इसको बोलते हैं हेलोजन। तो हेलोजन कौन सा ग्रुप होता है? 17। तो फर्स्ट ग्रुप को बोलते हैं एल्कली मेटल, सेकंड को बोलते हैं अर्थ एल्कली मेटल, नाम है ग्रुप का अपना ये, और 17 को बोलते हैं हेलोजन। क्यों कहते हैं अभी नहीं, प्लीज, ठीक है, पेपर निकाल ले पहले। <laughs> 18वां ग्रुप, 18 ग्रुप को बच्चों बोलते हैं जीरो ग्रुप। जीरो कहते हैं, जीरो पता क्यों कहते हैं? इनकी वैलेंसी होती नहीं, सबके पूरे पूरे 8 होते हैं, तो इसे जीरो ग्रुप, और जिसके 8 होते हैं, लास्ट क्लास में क्या बताया था याद करो, रिकॉर्डिंग में लास्ट क्लास आके, जिसके जीरो होते हैं ना वो रिएक्शन नहीं करता, और जो रिएक्शन नहीं करता वो नोबल गैसेस कहते हैं। तो ये नोबल गैसेस वर्ड आता है या जीरो ग्रुप आता है। तो पूछा इरिएक्टिव गैसेस कौन सी होती है, नोबल गैसेस कौन सी होती है, जीरो ग्रुप कौन सा होता है, 18वां ग्रुप होता है, सिंपल। अब ये बात आपको समझ आ गई, तो मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूं, कुछ ही समझो। कोई भी एलिमेंट जिस पीरियड में है उसमें उतनी ही शेल होंगी। देखो ये फर्स्ट पीरियड है, हाइड्रोजन है, न्यूक्लियस बीच वाला सेंटर हो गया और एक शेल हो गई, ये एक वो एक शेल हो गई। ये सब सेकंड में है, सब में देखो दो शेल, दो शेल, बीच में न्यूक्लियस डार्क सा बनाया है, बाकी सब में दो शेल, इन सब में तीन शेल, इन सब में चार, कैल्शियम की बनाई नहीं मैंने, चार शेल। अच्छा, और वो जिस ग्रुप में है उसके आउटर मोस्ट शेल में उतने ही इलेक्ट्रॉन होंगे, और आउटर मोस्ट शेल को क्या कहते हैं, वैलेंस शेल भी कहते हैं। वैलेंस मतलब जिसमें वैलेंस इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो देखो जो पहले ग्रुप में होंगे उन सबके, अब मैं यहां बनाऊंगा, देखो यहां बनाऊंगा मैं रेड कलर से बनाऊंगा इसको, तो इसके, इसमें कितने इलेक्ट्रॉन होंगे भैया, एक। रेड कलर के सर्कल जो देखेंगे ना आपको वो इलेक्ट्रॉन्स है, एक। इसके भी बाहर कितना होगा, एक। आउटर मोस्ट की बात चल रही है क्योंकि पूरी chemical reaction outer most electron की वजह से होती है, उसी तो आठ करने हमें। अच्छा, इसके बाहर कितना, एक, इसके बाहर कितना, एक। तो जितने पहले ग्रुप में हैं उनके वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने हैं, एक एक एक, इसे लिखा है वैलेंस इलेक्ट्रॉन, सब में एक होंगे, ठीक है। यहां देखो, यहां कितने होंगे, ये कौन से ग्रुप में, दो, तो भैया इसके आउटर मोस्ट शेल में दो इलेक्ट्रॉन होंगे। इसके कितने होंगे भैया, इसके भी दो होंगे। इस, अच्छा आगे कैल्शियम के भी दो ही होंगे, सीधी सी बात है। अच्छा ये 13 है, अब 13 ग्रुप के थर्टीन नहीं होंगे, 3 होंगे, तो 1 2 3 4 5 6 7 8, तो थर्टीन में कितने होंगे, एक दो तीन, इक्वल डिस्टेंस पे होंगे, वन टू थ्री, ये रेड वाले इलेक्ट्रॉन्स बन रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर कार्बन कितने होंगे, फोर, और ये तो बताया था लास्ट क्लास में, कार्बन बेचारा परेशान है, बेचारा ना इलेक्ट्रॉन दे सकता है ना इलेक्ट्रॉन ले सकता है। सिलिकॉन भी इसके साथ, इस भैया को भैया भैया है तो आपस में। फिफ्टीन, फिफ्टीन का आउटर मोस्ट में कितने होंगे, फाइव, याद हो गया अभी नहीं हो गया, फाइव हो गए, तो आपका हो गया एक दो तीन चार पाँच नाइट्रोजन का, फास्फोरस का एक दो तीन चार पाँच इलेक्ट्रॉन। सबसे बाहर वाली शेल में होंगे खाली, अंदर तो पूरे पूरे भरे होंगे, आठ आते हैं तो आठ होंगे, दो होते हैं दो होंगे, लेकिन सबसे बाहर वाली शेल में अधूरे होंगे, वही बना रहे हैं हम। सिक्सटीन वाले ग्रुप में कितने होंगे, ऑक्सीजन सीधा कर दूं छह इलेक्ट्रॉन, <laughs> दिख जाएगा ना छह इलेक्ट्रॉन, कौन बनाए छह गोले, ठीक है। यहाँ पर भी छह इलेक्ट्रॉन। सेवनटीन वाले हेलोजन में कितने होंगे भैया, सात इलेक्ट्रॉन, यहाँ पर भी सात इलेक्ट्रॉन। यही है वो हाइड्रोजन से प्रॉपर्टी इसकी मैच करती है। इसके कितने होंगे, ओहो देखो इसमें यहाँ एक्सेप्शन है हीलियम, हीलियम का सबसे आउटर मोस्ट शेल फुल है, अरे एक ही तो शेल होता है वो, तो उसमें दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, कौन सा पहला वाला <laughs> तो ये एक्सेप्शन है। हाइड्रोजन होता है एटीन ग्रुप में, बट उसके इलेक्ट्रॉन दो ही होते हैं, क्योंकि एक शेल में दो ही आ सकते हैं। लेकिन बाकी सब कितने होंगे भैया, आठ इलेक्ट्रॉन, इसे कितने होंगे, आठ इलेक्ट्रॉन। तो यहां से आपको समझ आया कि ग्रुप में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन सेम रहते हैं। और बच्चों एक यहाँ जुगाड़ उगाड़ नहीं, सिंपल कंसेप्ट है, अगर सबसे बाहर वाली शेल में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन सेम है तो प्रॉपर्टी मैच कर जाएगी। सिंपल समझो, बाहर वाली शेल में सेम इलेक्ट्रॉन सेम प्रॉपर्टी, इसका मतलब इस पॉइंट को चाहे तो नोट कर लेना कॉपी के अंदर अभी, कि ग्रुप में प्रॉपर्टी मैच करती है, पीरियड में प्रॉपर्टी मैच नहीं करती। तो अगर किसी के मैंने बोला मेरे पास एक एक्स एलिमेंट है, उसके आउटर मोस्ट शेल में दो इलेक्ट्रॉन, एक वाई एलिमेंट, वाई कोई मेरे पास एटम है, उसके आउटर मोस्ट शेल में दो इलेक्ट्रॉन, प्रॉपर्टी मैच करेगी नहीं करेगी, भाग भाग के करेगी, बहुत बहुत ज्यादा करेगी। दूसरा एक एलिमेंट है एक्स, उस एक्स के बाहर एक इलेक्ट्रॉन है, कौन से टेबल के किस एलिमेंट से, तो बाहर एक इलेक्ट्रॉन है, किससे प्रॉपर्टी मैच करेगी, इससे करेगी भर भर के। भैया जिसके आउटर मोस्ट शेल में सेम इलेक्ट्रॉन उनकी प्रॉपर्टी बिल्कुल सेम। लॉजिक समझ आ गया, इसलिए प्रॉपर्टी कैसे मैच करती है ऐसी। अब मैं आपको समझाता हूं जो हम लॉ पढ़ते हैं वो क्या पढ़ते हैं। The properties of element are the periodic function of their atomic masses. मतलब एटॉमिक नंबर, यहां पर अगर हम एटॉमिक नंबर के अकॉर्डिंग रखें वन टू थ्री, तो जब एक पूरा पीरियड खत्म होगा उसके बाद जब एलिमेंट आएगा तो उसकी प्रॉपर्टी मैच करेगी। एग्जाम्पल देखो, लिथियम शुरू करा, पूरी प्रॉपर्टी, पूरा पीरियड खत्म करा, वापस कहां है सोडियम पे, इसकी प्रॉपर्टी मैच करेगी। तो properties of element are the periodic function, periodic function, पूरा एक पीरियड खत्म करके आओगे वापस एलिमेंट रखोगे तो प्रॉपर्टी मैच करेगी पहले वाले से। ठीक है, लॉजिक समझ आ गया। आगे बढ़ते हैं, periodic function their atomic number. अच्छा तो देखो बच्चों, सबसे बाहर वाली शेल में वैलेंस इलेक्ट्रॉन समझ आ गए, एक होगा, इन सब में दो होंगे, इसमें तीन होंगे, इसमें चार होंगे। लेकिन आपने एक शब्द सुना होगा बच्चों, वैलेंसी, सबसे इंपॉर्टेंट वर्ड है वैलेंसी। ठीक है, तो यहाँ कुछ ट्रेंड्स मैंने लिखे हैं, कुछ मैंने यहीं टेबल में दिखा दिए। अगर मैं पूछूं ऊपर से नीचे आने पर वैलेंसी पे क्या इंपैक्ट पड़ेगा? वैलेंसी देखो भैया, इसके बाहर एक इलेक्ट्रॉन है, अंडरस्टैंड कर लो कहानी को। जिसके बाहर एक, लिख लो, कॉपी में लिख लो इसको, जिसके बाहर एक, दो या तीन इलेक्ट्रॉन होते हैं, बाहर मतलब आउटर मोस्ट शेल में, वो इलेक्ट्रॉन दे देते हैं, वो होते हैं मेटल। जिसके बाहर एक, दो या तीन इलेक्ट्रॉन होते हैं, वो इलेक्ट्रॉन दे देते हैं, वो होते हैं मेटल। और जिसके बाहर फाइव, सिक्स या सेवन इलेक्ट्रॉन होते हैं, कितने बोले? फाइव, सिक्स या सेवन, वो इलेक्ट्रॉन ले लेते हैं, वो होते हैं नॉन मेटल। और जिनके बाहर हुए, देखो वन टू थ्री हो गया, फाइव सिक्स सेवन हो गया, फोर और एट होते हैं, एट वाले तो रिएक्शन नहीं करते, भूल जाओ। और जिनके बाहर फोर होते हैं ना बच्चों, वो कार्बन वाले प्राणी होते हैं। कार्बन हमें नहीं पढ़ना, बट बता देता हूँ, कार्बन बनाते हैं शेयरिंग इलेक्ट्रॉन, और उन शेयरिंग, शेयरिंग से कंपाउंड बनाते हैं, और उनको बोलते हैं हम लोग कोवेलेंट कंपाउंड। इस साल सिलेबस में डिटेल में नहीं है, इसलिए छोड़ दिया उसको मैंने। अच्छा तो देखो भैया, इस सब के बाहर एक इलेक्ट्रॉन है तो इलेक्ट्रॉन दे देंगे सारे। भाई ये भी एक इलेक्ट्रॉन दे देगा, ये भी एक इलेक्ट्रॉन दे देगा, ये भी सब एक इलेक्ट्रॉन दे देंगे। जब एक इलेक्ट्रॉन देते हैं तो वैलेंसी क्या आएगी? प्लस वन। ये सब दो इलेक्ट्रॉन दे देंगे तो वैलेंसी क्या आएगी? Plus two. ये सब कितने इलेक्ट्रॉन देंगे? तीन इलेक्ट्रॉन देंगे तो प्लस थ्री। लेकिन चार वाला फंस गया। अब चार वाला फंस गया, वैलेंस तो लिखनी है हमने, तो हमने कहा भैया ये चार ले भी सकते हैं, चार दे भी सकते हैं, करते कुछ भी नहीं है, मैं करते कुछ नहीं है। अब कई बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, भैया चार दे इलेक्ट्रॉन देते नहीं लेते नहीं, फिर आप लिख क्यों रहे हो? अरे सिर्फ एक कॉन्सेप्ट के लिए, मतलब ऐसा कोई लॉजिक नहीं है कि चार इलेक्ट्रॉन कार्बन दे देगा, कार्बन चार इलेक्ट्रॉन बिल्कुल नहीं देगा, मैं ही बता रहा हूँ तुम्हें। अच्छा तो चार वाला है, हमने मान लिया भाई प्लस फोर मान लो, चाहे माइनस फोर मान लो ना, लेना देना तो है नहीं इसे। लेकिन इसके बाहर कितने हैं? फाइव। अब मैं बच्चों से पूछता हूँ, किसी के बाहर फाइव है, उसकी वैलेंसी बताओ। बच्चे बोलते हैं प्लस फाइव, पांच इलेक्ट्रॉन दे देगा, चार दे नहीं पा रहा है, पांच कैसे दे देगा? कॉमन सेंस लगाते हैं भैया, जिसके बाहर पांच है वो कहेगा मुझे तो भैया आठ करने हैं, पांच वाला आठ कैसे करेगा? सोचो तुम्हारे पास पांच कॉस्को की बॉल है और तुम्हें आठ बॉल करनी है, और तुम्हें देखा कोई तीन बॉल लेके जा रहा है, उसे जरूरत नहीं है उसकी, अरे भाई तुम मेरे को दे दो, तुम्हें जरूरत नहीं है, कह रहा हाँ लाओ भाई ले लो, हमारी आठ बॉल पूरी हो गई। सेम कॉन्सेप्ट, भैया कह रहा मेरे पास पांच हैं, कोई दूसरा व्यक्ति मेरे से जरूरत नहीं होगी, उसे मैं तीन ले लूंगा। तो भैया जब तीन लेके काम चल रहा है तो पांच अपने भी क्यों दिए जाएं? तो भैया क्या करता है, इसके एंड में पांच होते हैं, ये तीन इलेक्ट्रॉन ले लेता है और अपने इलेक्ट्रॉन आठ करने के लिए जितने इलेक्ट्रॉन लिए या दिए जाते हैं उसे ही तो वैलेंसी कहते हैं। तो भैया पांच हैं, तीन इलेक्ट्रॉन ले लेगा, इसके आठ हो जाएंगे, तो इसकी वैलेंसी कितने इलेक्ट्रॉन लिए? तीन, जितने लिए उतना माइनस, माइनस थ्री। सोलह वाला क्या करेगा, एंड में छह होंगे तो दो इलेक्ट्रॉन लेके आठ कर लेगा, छह और दो ले लिए आठ हो गए, माइनस टू। सत्रह वाला क्या करेगा, एक इलेक्ट्रॉन ले लेगा, माइनस वन। और अट्ठारह वाला क्या करेगा, कह रहा है हम तो इलेक्ट्रॉन ला देते नहीं लेते, हम तो जीरो हैं। <laughs> समझ आ गया? तो एक बात आपको समझ आ गई कि वैलेंस इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं और वैलेंसी क्या होता है और एल, इसका नाम क्या होता है। अब ट्रेंड्स में आते हैं एटॉमिक साइज पे। अब ध्यान से सुनना यहाँ पर मामला, एटॉमिक साइज को जो अप टू डाउन बताते हैं, पहले मैं अप टू डाउन वाले पढ़ा रहा हूं आपको। अप टू डाउन अगर अंधा होगा उसको भी दिख जाएगा छू के <laughs> कि भैया ये एक शेल, इसमें दो शेल, इसमें तीन शेल, इसमें चार शेल, तो एटम का साइज क्या हो रहा है, बढ़ रहा है, सिंपल। तो भैया प्रॉपर्टी क्या है, एटॉमिक साइज। जूम कर लेना, दिखाई दे दो। <clears throat> प्रॉपर्टी क्या है, atomic size. Up to down में क्या हो रहा है, इंक्रीज। इंक्रीज क्यों हो रहा है भैया इंक्रीज? क्योंकि भैया due to the increase the number of shell, क्योंकि ऊपर से नीचे आने पर शेल बढ़ती हैं। पहले फर्स्ट पीरियड में एक शेल, सेकंड पीरियड में दो शेल, थर्ड में तीन शेल, तो इलेक्ट्रॉन वो इलेक्ट्रॉन मतलब शेल बढ़ती है, शेल बढ़ने की वजह से साइज क्या हो रहा है, बढ़ता है। तो अप टू डाउन आने पर साइज समझ आया, साइज भैया इससे बड़ा ये होगा ना, क्योंकि इस, मेरे गोले छोटे बड़े बन रहे हैं, मेरी ड्राइंग खराब है, हाँ तुम समझो, ठीक है। तो ये इससे यहाँ पर आएंगे तो इसमें दो शेल हैं, इसमें तीन शेल हैं, तो साइज क्या हो गया, बढ़ गया। तो अप टू डाउन आने पे साइज इंक्रीज होता है। बात क्लियर हुई कि नहीं हुई? अच्छा, valence electron up to down आने पे सेम रहते <laughs> आसान था बताया था कुछ देर पहले, ठीक है। वैलेंसी, अरे वो भी सेम रहती, ग्रुप में तो सेम ही रहेगी, तभी तो प्रॉपर्टी मैच करती। एसिडिक नेचर, अब मैं आपको यह बता रहा हूं कि ऊपर से देखिए, पहले एक चीज समझो, एक पहले इसको दो मिनट अभी होल्ड रखो, दो मिनट समझो। एक वर्ड आता है मेटेलिक कैरेक्टर, एक वर्ड आता है नॉन मेटेलिक कैरेक्टर। अभी एसिडिक वाले को बाद में समझेंगे। बच्चों मेटल क्या होते हैं, हम इतिहास के पन्नों में चैप्टर थ्री में जा रहे हैं, दोबारा बता रहा हूं मैं तुम्हें। भैया वो एलिमेंट जो इलेक्ट्रॉन दे देते हैं उन्हें मेटल कहा जाता है। अब मान लेते हैं मेरे पास दो हैं, मान लेते हैं ये मेरे पास एक लाल वाला मेटल है, एक काला वाला मेटल है। ये दोनों को इलेक्ट्रॉन देना है, इसको भी एक इलेक्ट्रॉन देना है, दे दिया, इसको भी एक इलेक्ट्रॉन देना है, ठीक है। मैं आया, मैं कहा भैया इलेक्ट्रॉन दे दो, दोनों एक इलेक्ट्रॉन देना चाहते हैं, ध्यान से सुनना, दोनों मेटल है, इसका मतलब इसने तुरंत इलेक्ट्रॉन दे दिया मिनट से पहले, ये भी टाइम लगा रहा है, अब दूंगा मैं, इसको एनर्जी ज़्यादा लगानी पड़ रही है। इसका मतलब जो जितनी जल्दी इलेक्ट्रॉन दे दे वो उतना अच्छा मेटल, सिंपल। देखो हमारी रिश्तेदारी में जब हम किसी यहाँ घूमने जाएं, जितने लिए नोट पकड़ा दे वो उतना अच्छा रिश्तेदार। <laughs> मैं तुम्हें एग्जांपल दे रहा हूँ ना कि सिंपल। तो भैया जो एली, जो एलिमेंट जितनी जल्दी इलेक्ट्रॉन दे देगा वो उतना अच्छा मेटल होगा, मतलब उसका मेटलिक कैरेक्टर बेटर होगा। अच्छा नॉन मेटल में उल्टा कर दो, जो जितनी जल्दी इलेक्ट्रॉन ले ले वो उतना अच्छा नॉन मेटल। तो मेटलिक कैरेक्टर अब समझो, अब समझो हाइड्रोजन को कितने इलेक्ट्रॉन देने हैं। अगर मैं आपसे पूछूं हाइड्रोजन को कितने इलेक्ट्रॉन देने हैं, आंसर है एक। ठीक है, लिथियम को कितने इलेक्ट्रॉन देने हैं, आंसर है एक। सोडियम को कितने इलेक्ट्रॉन देने हैं, आंसर है एक। जब सबको एक ही इलेक्ट्रॉन देना है तो अच्छा बुरा कैसे हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है। देखो कैसे, एक बात बताओ, चलो एक बात बताओ मेरे यारा, देखो यहाँ पर ये और ये और यहाँ पर ये। पहले तो मैं ये समझ इलेक्ट्रॉन रुका क्यों है यहाँ पर, इसकी कौन सी इच्छाएं हैं यहाँ पर रुकने वाली। तो भैया इलेक्ट्रॉन यहाँ पर क्यों है, यहाँ पर इलेक्ट्रॉन क्यों है, ये रीजन क्या है भैया? होता क्या है, जो न्यूक्लियस है ना, न्यूक्लियस समझना कंसेप्ट चल रहा है ये, जो न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस होता है पॉजिटिव क्योंकि इसमें होते हैं प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन होता है माइनस क्योंकि उसमें क्या होते हैं, वो तो इलेक्ट्रॉन माइनस ही है, मतलब वो बताना क्या है। तो प्लस और माइनस एक दूसरे को अपनी तरफ खींचता है। तो होता क्या है, इस इलेक्ट्रॉन को न्यूक्लियस अपनी तरफ खींचता है। हिंदी में समझो इस वाली बात को, इसको भी खींचेगा। तो एक बात बताओ, जितना इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के पास होगा उतना न्यूक्लियस की जो पुल पावर होगी ज्यादा होगी ना। भाई दो मैग्नेट को इतनी पास रखो और दो मैग्नेट को इतनी पास रखो, तो ज्यादा पास रखोगे तो क्या होगा, उसकी जो पुल पावर है वो बढ़ जाएगी। पुल पावर ना, हाँ बिल्कुल, खींचने की ताकत। तो एक बात बताओ, अगर मेरा ये केस वन है और केस टू है, तो इसमें पास इलेक्ट्रॉन कौन सा वाला है? भाई इस वाले में पास है, तो इस पे जो अट्रैक्शन फोर्स होगी न्यूक्लियस की इलेक्ट्रॉन पे ज्यादा होगी, इस वाले में कम होगी। अंडरस्टैंड करना, ये ज्यादा पास है, इसको तेजी से खींचा जाएगा, भाई आओ न्यूक्लियस कहेगा। अब जो न्यूक्लियस अंदर क्यों नहीं घुसता वो नहीं पढ़ना अभी, ठीक है, बाद में इलेवंथ क्लास में पढ़नी है अभी। <laughs> कोई बोला खींच रहा है तो अंदर ही क्यों ना चले जाए, ऐसे वाला क्वेश्चन नहीं आता कि जब अर्थ, अर्थ जो है मून की, मून अर्थ की ग्रेविटी से भाग रहा है, मून को खींच, अर्थ खींचती है मून को अपनी तरफ, तो अंदर क्यों नहीं आता, चंदा मामा आ जाए अंदर हमारे पास, आओ यहीं आगे स्टोरी सुना चंदा मामा में, अंदर क्यों नहीं आते, बाहर क्यों घूमते रहते हैं। तो वो इलेवंथ क्लास ग्रेविटेशन चैप्टर है पूरा का पूरा, पढ़ेंगे बाद में जब। आगे सुनो, अब यहां पर ये सोडियम जो है ना बच्चों, सो अब देखो लिथियम थोड़ा दूर हो गया, लिथियम का इलेक्ट्रॉन, सोडियम का इलेक्ट्रॉन और दूर हो गया, पोटेशियम का इलेक्ट्रॉन और दूर हो गया। तब इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन दूर होता आ रहा है बाहर वाला ना ऐसा करके, तो उस पर लगने वाला न्यूक्लियर फोर्स क्या हो रहा है, कम हो रहा है। जब न्यूक्लियर फोर्स कम हो रहा है, चल भाई निकाल लो, तो जितना न्यूक्लियर फोर्स कम हो गया, खींचने की ताकत कम हो गई, तो उतना आराम से इलेक्ट्रॉन वहां से निकल जाएगा। इसलिए मेटलिक कैरेक्टर ऊपर से नीचे आने में बढ़ता है, क्योंकि मेटल आराम से इलेक्ट्रॉन दे देते हैं, जा भाई जा, क्योंकि दूर दूर हो रहा है। बात समझ आई? तो मेटलिक कैरेक्टर ऊपर से नीचे आने पे बढ़ता है। अच्छा, नॉन मेटलिक उल्टा कर दो, इलेक्ट्रॉन ले थोड़ी पाएगा, जितना बड़ा होगा भाई वो इलेक्ट्रॉन लेने में दिक्कत होगी ना, क्योंकि न्यूक्लियस बोलेगा भैया मेरे से इलेक्ट्रॉन बहुत दूर है, खींचूं कैसे। तो ऊपर से नीचे आने पे नॉन मेटलिक कैरेक्टर डिक्रीज होता है, मेटलिक कैरेक्टर बढ़ता है। अच्छा, अब ये हमारे हो गए अप टू डाउन वाले। अब हम बात करते हैं लेफ्ट। अच्छा, अब बात करते हैं एसिडिक नेचर की। बच्चों देखो, जितना अच्छा मेटल उतना खराब एसिडिक नेचर। तो ऊपर से नीचे आने में मेटल अच्छे होते जा रहे हैं, मेटलिक कैरेक्टर बढ़ रहा है, तो एसिडिक नेचर क्या होगा, डिक्रीज होगा, क्योंकि मेटल एसिडिक नहीं बनाते, नॉन मेटल बनाते हैं। चैप्टर सेकंड देख लेना, नहीं समझ आए तो।
वो याद है मीरा बाई, मेटल आर बेस, है ना, और नॉन नरेंद्र मोदी चले America, non metal are acidic, ये मैंने बताया था, ठीक है। चलो आगे बढ़े। इसके बाद बच्चों अगला आता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बोर्ड का फेवरेट है। ये जो पहला वाला पॉइंट है ना, बोर्ड का फेवरेट है, हर मतलब समझो कई बार आया है, पांच सात बार आया कम से कम। जब हम लेफ्ट टू राइट जाते हैं तो साइज पे क्या फर्क पड़ेगा, बहुत बेहतरीन चीज है जो अगर <laughs> जितने लाइव क्लास में बताऊंगा आपको, बहुत जबरदस्त चीज है ये। देखो जब हम लेफ्ट टू राइट जाते हैं ऐसे करके, ठीक है, तो इसमें कितनी शेल है, दो, इसमें कितनी है दो, इसमें कितनी है दो, इसमें कितनी है दो, इसमें कितनी है दो। लेफ्ट टू राइट आने पे शेल तो सेम है, अगर तो साइज पे क्या फर्क पड़ेगा, साइज सेम होना चाहिए, बस यही गलती हो जाती है। लेफ्ट टू राइट जाने पर शेल तो दो हैं, लेकिन बाहर देख रहे हो इलेक्ट्रॉन बढ़ रहे हैं, इसमें एक इलेक्ट्रॉन सबसे बाहर, इसमें दो, इसमें तीन, इसमें चार, इसमें पांच, इसमें छह, इसमें सात, तो आउटर मोस्ट शेल में इलेक्ट्रॉन बढ़ रहे हैं। इलेक्ट्रॉन बढ़ने की वजह से क्या होता है सुनना, बाहर अगर इलेक्ट्रॉन बढ़ रहे हैं तो न्यूक्लियस के अंदर प्रोटॉन भी तो बढ़ रहे होंगे, मतलब बाहर प्लस वाला चार्ज बढ़ रहा है, अंदर माइनस वाला, बाहर माइनस वाला चार्ज बढ़ रहा है इलेक्ट्रॉन, अंदर प्लस वाला चार्ज बढ़ रहा है, तो ऐसे खींचेगा उसको, आ भाई हम मेरी तरफ आ। तो क्या होते हैं जो इलेक्ट्रॉन होते हैं ना, ये अंदर की तरफ खींचते हैं, मतलब देखो तो क्या होगा, ऐसे होगा, मेरे, मेरे हाथ की उंगली देखना, देखो ऐसे करके यूं, समझ रहे हो, हाँ <laughs> ऐसे करके यूं। तो लेफ्ट टू राइट जाने पर न्यूक्लियर के अं-, न्यूक्लियस के अंदर चार्ज बढ़ता है, तो चार्ज बढ़ने से वो पुल करता है, पुल किसको, इलेक्ट्रॉन को, इलेक्ट्रॉन को पुल करता है, इसलिए लेफ्ट टू राइट जाने पे साइज डिक्रीज होता है। इस वाली बात को लिख लेना, <laughs> वैसे तो एंड में नोट्स मिल जाएंगे आपको, पूरा टेबल मिल जाएगी एंड में बनी बनाई, सबको रीजन के साथ अंडरस्टैंड करो फिर भी। हाँ, तो atomic size left to right जाने पे क्या होता है, डिक्रीज। कायदे में लगता तो कि सेम रहेगा, सब में दो दो शेल, सब में तीन तीन शेल, सब में एक एक शेल, लेकिन due to increase of nuclear charge, इतना लिखना है, न्यूक्लियर चार्ज बढ़ने से पुल बढ़ जाएगा इलेक्ट्रॉन का न्यूक्लियस की तरफ और साइज क्या हो जाएगा, छोटा, क्योंकि भैया बाहर सात इलेक्ट्रॉन तो अंदर सात प्रोटॉन भी तो होंगे खींचने वाले, तो वो सात सात को ज्यादा खींचेंगे, एक एक को कम खींचेगा। तो लेफ्ट टू राइट जाने पे साइज क्या होता है, डिक्रीज। लेफ्ट टू राइट जाने बच्चों, क्योंकि इसको एक इलेक्ट्रॉन देना है, आराम से दे देगा, इसको दो इलेक्ट्रॉन देने हैं तो पहले एक देगा, फिर दूसरा इलेक्ट्रॉन देगा, और इलेक्ट्रॉन देने या लेने में एनर्जी खर्च होती है। अच्छा, इसको तीन इलेक्ट्रॉन देने हैं तो पहले एक इलेक्ट्रॉन देगा, फिर दूसरा इलेक्ट्रॉन देगा, फिर तीसरा इलेक्ट्रॉन देगा, टाइम लगेगा, ठीक है। मतलब मेटलिक कैरेक्टर खराब होता जा रहा है, आराम से कौन देगा, एक वाला। तो लेफ्ट टू राइट जाने पे मेटलिक कैरेक्टर डिक्रीज होता है। तो मेटलिक कैरेक्टर क्या होता है लेफ्ट टू राइट जाने पे, डिक्रीज, क्योंकि अच्छा, और देखो ना आगे चले जाओ, पांच पहुंच गए, वो इलेक्ट्रॉन देगा ही नहीं, कहा मैं तो इलेक्ट्रॉन लूंगा, मैं दूंगा ही नहीं, मेटल बचा ही नहीं। तो लेफ्ट टू राइट जाने पे मेटलिक कैरेक्टर डिक्रीज होता है, डिक्रीज। इसको तीन चार बार सुनना। <laughs> अच्छा, इसके बाद और नॉन मेटलिक वो तो बढ़ेगा, इसको तीन इलेक्ट्रॉन लेने हैं, पहला लेगा, फिर दूसरा लेगा, फिर तीसरा इलेक्ट्रॉन लेगा, इसको दो इलेक्ट्रॉन लेने हैं सोलह वाले को, पहला लेगा फिर दूसरा लेगा, पूरा हो जाएगा। वो कहेगा मेरे को तो एक ही दे दो, सात वाला बोलेगा, टेंशन खत्म, अपन नॉन मेटल बढ़िया वाले एक इलेक्ट्रॉन लेंगे फटाफट, काम खत्म अपना। तो लेफ्ट टू राइट जाने पे मेटलिक कैरेक्टर डिक्रीज होता है, नॉन मेटलिक बढ़ता है। अब सोचो अगर नॉन मेटलिक कैरेक्टर बढ़ रहा है, सो मत जाना, नॉन मेटलिक करेक्टर अगर बढ़ता है तो नॉन मेटलिक करेक्टर बढ़ने का मतलब है ज़्यादा एसिडिक ऑक्साइड बनेंगे, तो एसिडिक नेचर ऑक्साइड कैसा हो जाएगा, इंक्रीज होता है लेफ्ट टू राइट जाने पर। तो पढ़ना आपको इतना ही है, इतना ही पढ़ना खाली बस, लेकिन फिर भी अगर नहीं समझ आए तो आराम से लेक्चर कई बार देख लेना, और अगर फिर भी डाउट लगे तो मेरे से बाद में जब, जब भी लाइव क्लास फिजिकल क्लास में हो तो पूछ लेना, ठीक है। तो इसे नोट तो आपने कर ही रखा होगा, और कोई भी डाउट हो तो हम मिलते हैं बाद में। तो आज के चैप्टर वाला हो गया फिनिश। बस एक लास्ट चीज सुन लो, एक, एक मिनट क्वेश्चन अगर आपसे पूछे, ये फेवरेट क्वेश्चन है, एक्सरसाइज क्वेश्चन नंबर 10, मेंडलीफ टेबल और मॉडर्न टेबल में डिफरेंस बताओ। मैं डिफरेंस तुम्हें बता रहा हूँ, डिफरेंस सुन लो। मेंडलीफ टेबल रखी गई थी on Mendeleev table based on the atomic mass, modern table based on the atomic number. Difference number 1। Difference number 2, Mendeleev table, Mendeleev table के अंदर क्या था, mass maintain, the increasing order of atomic mass is not maintained. कहीं कहीं डिक्रीज हो रहे थे, लास्ट लेक्चर में बताया था, बट मॉडर्न में there is no problem. Mendeleev में हाइड्रोजन की फिक्स पोजीशन नहीं थी, कहाँ से आती भैया, वो रख ही नहीं पाए थे। बट मॉडर्न में क्या है, रखा गया एटॉमिक नंबर के हिसाब से, तो एटॉमिक नंबर 1 होता तो फिर पोजीशन फिक्स हो गई, यहाँ फिक्स पोजीशन हो गई, ठीक है। तो ध्यान रखना, तो मेंडलीफ और मॉडर्न में दूसरा, मेंडलीफ के अंदर 6 पीरियड थे, 8 ग्रुप थे, मॉडर्न के अंदर 7 पीरियड है और 18 ग्रुप है। तो इस तरीके से 3-4 डिफरेंस आपको मिल जाएंगे। बाकी नोट्स में तो अवेलेबल होंगे ही होंगे, वहां से पढ़ लेना, बट बहुत फेमस क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट निशान लगा लेना, एक्सरसाइज क्वेश्चन नंबर आपका 10 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए, thank you so much, chapter हो गया फिनिश, स्टार्ट करेंगे हम इसके बाद नेक्स्ट chapter. Okay, bye bye.